और 36 गढ़ में बिधान सभा चुनाब नजदीक आते हैं। बीजेपी के बाद में अब प्रदेश कॉंग्रिस भी सक्रिय हो चली है। आगामी 9 अक्टूबर से पार्टी के प्रदेश संगठन के आला लीडर बस्तर में धुआ धार दोरी के शुरुआत करेंगे। 12 अक्टूबर तक 4 दिन PCC चीफ महर मरकाम और प्रदेश प्रभारी पियर पुनिया कारी करताओं के साथ में बैठक करेंगे। कॉंग्रिस अध्यक्स महर मरकाम के साथ में पुनिया और सब्तिगरी उलका भी उनके साथ मौके पर मौजूद रहेंगे। महा सचिव अमरजीत सिंग्च चाबला ने बताया कि PCC चीफ महर मरकाम ने चार दिवसी पद्यातरा के माध्यां से कारी करताओं का मन टटोला था। कुछ दिन ही पूर्व मरकाम और पुनियानी ब्लासपूर संभाग की हारी हुई सीटों का संयूत दौरा भी किया था। और अब पार्टी बस्तर पर फुकस कर रही है। कुछ दिन पूर भी मरकाम और परियानी ब्लास पूर संभाग की हारी हुई सीटों का दोरा किया था और बहाँ पर जमीनी इस तर पर जनता का मंट टोला था